मैं आज एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ। सही बात बताऊँ तो कोई व्यक्ति अपनी मौत का इस तरीके से फिल्मी स्टाइल में अपनी कहानी रचता है मौत का, पूछिए नहीं। आप सुनेंगे ना तो लगेगा यार क्या गजब आदमी था यार, पूरी फिल्मी स्टाइल रचता है और अपनी मौत का इस तरीके से फुल प्रूफ प्लानिंग करता है ना, फूंक फूंक कर कदम रखता है, कोई जान नहीं पाता है। यह एक ऐसी कहानी है, सच्ची घटना है, रियल स्टोरी है। मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा क्योंकि हमारे आपके लिए तो यह कहानी है, किसी और के लिए आप बीती हुई चीज़ें हैं। चलिए मुद्दे पर आते हैं। 36 वर्षीय हिम्मत पाटीदार की कहानी है जो मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, RSS के सदस्य भी हैं और बहुत बड़े जाने माने परिवार से हैं क्योंकि इनके चचेरे और बड़े भाई RSS जिला के प्रमुख भी हैं। तो जानते हैं बड़ी फैमिली है और काफ़ी ज़्यादा इनके पास खेत खलियान भी है, बड़ी फैमिली है। हिम्मत पाटीदार उन्हीं की कहानी है। 22 जनवरी 2019 की यह कहानी है, यहीं से शुरुआत होती है। जानते हैं लोकसभा का चुनाव होता है, बड़ा गजब का माहौल होता है। लोकसभा चुनाव मतलब आम चुनाव होता है, हर व्यक्ति इसमें इंटरेस्ट लेता है। अपने आप में बड़ा माहौल था और 22 जनवरी 2019 की रात लगभग एक या डेढ़ बजे की रात है, जब हिम्मत पाटीदार बाइक उठाते हैं और अपने घर से लगभग एक या डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर सिंचाई करने के लिए खेतों में जाते हैं। लेकिन उन्हें नहीं पता होता है कि आज हमारी मृत्यु होने वाली है। जाते हैं एक या डेढ़ बजे और कोई इनकी मृत्यु कर देता है, वो भी तलवार से, तलवार से मौत के घाट उतार देता है। और मालूम है घास फेंक कर इनके मुंह पर इनके मुंह को भी जला दिया जाता है। कितनी मार्मिक घटना है, कितनी मार्मिक चीज़ें हैं जो इनके साथ इस तरीके से क्रूरता होता है। पूरा परिवार रात भर परेशान रहता है, इस कदर परेशान रहता है, इनके पिता को कोई बताता भी नहीं है। यदि जान जाएंगे तो पूरे तरीके से पगला जाएंगे। और भाई पगला जावे करिए, भाई किसी के साथ होगा तो इस तरीके से तो जानते ही हैं। दिन आ, पूरा रात पूरा परिवार परेशान होता है। दिन होता है, इनके पिताजी उठते हैं, वो भी जान जाते हैं, जिनका नाम लक्ष्मी नारायण पाटीदार। पहुंचते हैं भाई साहब जब खेतों में तो पता चलता है किसी कोने पर इनका शव मिलता है, इनकी डेड बॉडी मिलती है। लोग परेशान हैरान होते हैं, पुलिस को सूचना देते हैं, पुलिस भी आती है, पूरे लश्कर के साथ पुलिस आती है और आती है, पूरी छानबीन करती है, लेकिन कुछ पता नहीं चलता है। पूरा दिन परेशान होते हैं पुलिस वाले, लेकिन कुछ भी नहीं पता चलता है। मामला जोड़ा जाता है प्रेम प्रसंग से, शायद हो सकता हो रात का माहौल था, इस तरीके से जो मृत्यु हुई है शायद वही होगा। लोग जोड़ते हैं प्रेम प्रसंग से, लेकिन मालूम है गांव का एक व्यक्ति ऐसा था जो गायब था, गायब था। लोग उसे ढूंढ रहे थे कि शायद वही होगा, शक के आधार पर। उस समय के एसपी हुआ करते थे गौरव त्रिपाठी, छानबीन करते हैं, वहां का विधायक भी जानते हैं, पूरी जद्दोजहद लगाता है कि भैया इस आदमी को पकड़िए, किसने इनको मौत के घाट उतारा। क्योंकि मैंने पहले ही बताया था प्रसंग शुरू होने से पहले RSS से बिलोंग करते थे, तो अपने आप में बड़ा रसूखदार हुआ करते थे हिम्मत पाटीदार। ये मामला वहां से जुड़ा था रसूखदार से, तो भैया पुलिस भी अपने आप में फूंक फूंक कर कदम रख रही थी कि कोई भी गलत चाल ना चली जाए। उस आदमी को ढूंढा जा रहा था जो गांव से गायब था, लेकिन मिल नहीं रहा था। पोस्टमार्टम होता है और लगभग अगले दिन इनके परिवार को शव पकड़ा दिया जाता है, लेकिन कुछ खास पता नहीं चलता है कि एक्चुअल हुआ क्या था। बस इतना पता चला कि तलवार से इन्हें मौत के घाट उतारा गया।
और इनके चेहरे को जला दिया गया है। लेकिन एसपी साहब को एक बात अचानक से पता चलती है कि हिम्मत पाटीदार बहुत कर्ज से परेशान है। पता नहीं कहाँ से उनको एक सुराग मिला और इतना परेशान है कि पूरी तरीके से मानो उनका मानसिक स्थिति पूरी तरीके से गड़बड़ा गई थी कि इससे निकलना चाहते थे हिम्मत पाटीदार, वो भी किसी भी प्रकार से निकलना चाहते हैं। यह बात एसपी साहब को पता चलती है। एसपी साहब अचानक से उनके दिमाग में एक चीज़ ब्रेक होती है, यहीं से सुराग मिलता है। जो शव मिला था उसका डीएनए कराना चाहते थे और आखिरकार डीएनए कराए, डीएनए का रिपोर्ट भी आता है। अब यहीं से एक नई चाल निकल के आती है कि आखिर ये क्या हो गया। पता चलता है कि यह व्यक्ति हिम्मत पाटीदार तो है ही नहीं, यह व्यक्ति कोई और है, यानी कि हिम्मत पाटीदार आज भी जिंदा है। उसे पुलिस ढूंढने निकल जाती है और पुलिस पकड़ती है। राजस्थान का एक जिला है प्रतापगढ़ जिला, तो वहाँ मिलते हैं हिम्मत पाटीदार और पता ये चलता है कि उन पर लगभग 26 से 30 लाख का कर्ज था जिससे परेशान थे। अब कुछ दिन पहले उन्होंने लगभग 20 से 25 लाख का एक बीमा कराया था और उस बीमे की राशि निकालने के लिए इस तरीके से खेल खेले, पूछिए पूरी फिल्मी स्टाइल में खेल खेले हैं। वो कैसे, अब आप जान ही गए हैं, हिम्मत पाटीदार तो जिंदा है, यानी कोई और मरा है। वो कैसे मरा है, अब इस प्रसंग पर आते हैं। अब एसपी साहब इसके छानबीन में लग जाते हैं, हिम्मत पाटीदार से पूछते हैं कि आपने ये कैसे किया और ये कैसे हुआ। फिर हिम्मत पाटीदार एक एक चीज़ें जोड़कर बताते हैं जिस तरीके से पूरी फिल्मी स्टाइल में ये फुल प्रूफ प्लानिंग किए थे। हिम्मत पाटीदार बताते हैं कि भैया मैं अपने कदकाठी वालों को ढूंढ रहा था और अचानक से मेरे गांव में कालू मालवी करके मिले जो मेरे कदकाठी के लगभग मैच करते थे। मैं उनको सैलून ले गया, सैलून ले जाकर अपने स्टाइल में उनका बाल वगैरह कटवाया, सारी चीज़ सैलून से। उन्हें ये बताया और सैलून वाले को भी बताया, इन भैया इनका थोड़ा सा बाल जो है मेरे स्टाइल में करिए, थोड़ा सा अच्छा लगेगा मुझे, क्योंकि मेरे मेरे बड़े सहयोगी हैं कालू मालवी। और हत्या के दो दिन पहले खेतों में जाकर तलवार रख देते हैं हिम्मत पाटीदार, स्वयं छिपा देते हैं। कालू मालवी पूरी तरीके से तैयार हो जाते हैं। अब इसका ये मोहरा बनने वाले थे, लेकिन जिस रात कालू मालवी को मारने वाले थे हिम्मत पाटीदार, उस रात कालू मालवी को फोन लगाते हैं हिम्मत पाटीदार, लेकिन फोन नहीं उठाते कालू मालवी। कालू मालवी के घर जाते हैं, खेतों में जाते हैं, लेकिन कालू मालवी का पता नहीं चल पाता। अब ऊपर वाले की किस्मत, उनको नहीं मरना था कालू मालवी को, तो कैसे मिलते हैं? बहुत ढूंढे लेकिन नहीं मिले। एक अंग्रेजी की लाइन है, एक अंग्रेजी का शब्द है एक्सटेम्पोर, वो यहाँ यूज होता है। एक्सटेम्पोर का मतलब ही होता है अचानक, वो भी बिना प्लान के। उनके गांव में एक पूर्व सहयोगी हुआ करते थे, यानी पूर्व इनके नौकर थे, मदन मालवी। अचानक दिमाग हिम्मत पाटीदार का मदन मालवी पे जाता है, अरे ये तो मामला फेल हो रहा है, कालू मालवी भाग जाते हैं, निकल जाते हैं, मिल नहीं पाते हैं, तो अब कैसे होगा, मेरा प्लान फेल हो जाएगा, मेरा कर्ज कैसे उतरेगा, तो इस कर्ज से निकलने के लिए तो मैंने फुल प्रूफ प्लानिंग भी की है, तो फेल हो जाएगा। हिम्मत पाटीदार के दिमाग में एक अचानक सा नाम आता है मदन मालवी का, और एक अंग्रेजी का शब्द है एक्सटेम्पोर। इसका मतलब जानते हैं क्या होता है? जो अचानक हो वो भी बिना प्री प्लान के। उस शब्द का यही यूज होता है।
हिम्मत पाटीदार के दिमाग में अचानक ख्याल आता है मदन मालवी का। मदन मालवी का परिचय ये है कि हिम्मत पाटीदार के पूर्व नौकर रह चुके हैं, इनके गांव के ही हैं। ये सोचते हैं कालू मालवी तो अब तो मिल नहीं रहे हैं, कहाँ गायब है भाई साहब, मेरा प्लान फेल हो जाएगा। मदन मालवी को बुलाते हैं। मदन मालवी को ये बुलाते हैं और सर्द का मौसम था, ठंडी का मौसम था और लगभग इनको 10-11 बजे करीब बुलाया जाता है। लगभग की बात है, एक्चुअल टाइम मैं नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन लगभग इसी हेर फेर का था। मदन मालवी को लाते हैं, इनके नौकर थे पूर्व, और खेतों में लेकर चलते हैं कि भैया चलिए सिंचाई करना है, थोड़ी मेरी मदद कर दीजिए। अपनी गाड़ी पर बैठा कर लाते हैं अपने खेतों की तरफ और वहाँ पहुँचते हैं। मदन मालवी बड़े गरीब आदमी थे और हिम्मत पाटीदार थोड़े जानते हैं, अच्छे परिवार से बिलोंग करते थे, तो कपड़े पहने थे सर्द वाला। वो अपने सारे कपड़े मदन मालवी को दे देते हैं, अपने पूर्व नौकर को पहना देते हैं कि आप अपना कपड़ा हमें दे दीजिए, क्योंकि सिंचाई करना है तो आपको ठंडी लग जाएगी। अपना पूरा कपड़ा उनको दे देते हैं, मदन मालवी को पहन भी लेते हैं। वो पहनने के बाद दोनों लोग बीड़ी पीते हैं, भैया एक एक कस लगा लिया जाए। जैसे ही कस लगाते हैं और कस खत्म होने वाला होता है, यानी कि बीड़ी खत्म होने वाली होती है, अचानक हिम्मत पाटीदार पीछे की तरफ उठते हैं और तलवार निकालते हैं, मदन मालवी का गला रेत देते हैं। रेतने के बाद जानते हैं अपना कपड़ा तो उनको पहनाए ही हुए थे और बगल में घास पड़ी थी, घास को मुंह पर फेंकते हैं और जला देते हैं पूरे मुंह को, ताकि कोई जान ना पाए कि ये हिम्मत पाटीदार नहीं है, लोगों को लगे यही हिम्मत पाटीदार हैं। और इस घटना को इस तरीके से अंजाम देते हैं कोई जान ही ना पाए। और हर व्यक्ति सोचता है, यानी एसपी साहब भी सोचते थे यही तो हिम्मत पाटीदार है, भाई उनका कपड़ा है, उनका शरीर है, लगभग वही मैच करता था, क्योंकि अचानक से दिमाग में आया था कि मदन मालवी सबसे बेस्ट है कालू मालवी के बाद। अचानक से ख्याल आता है और इस घटना को अंजाम देते हैं इस तरीके से। लेकिन एसपी साहब गजब का सुराग लगाते हैं और ये सारी बात हिम्मत पाटीदार बताते हैं, मैंने इस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया था। और जानते हैं इस घटना को इस तरीके से भी अंजाम दिया गया था, कपड़ा तो पहनाए हुए थे, अपना मोबाइल, अपना पर्स, अपनी सारी चीज़ें उनकी जेब में डाल दिए थे और उनका कपड़ा अपना पहन लिए थे। यह सारी बात घर वाले जानते हैं, परिवार वाले जानते हैं, गांव वाले जानते हैं, एसपी साहब जानते हैं, दंग रह जाते हैं कि यार गजब का आदमी है, गजब का फुल प्रूफ प्लानिंग करता है, पूरा प्लान फेल हो जाता है। बीमा की राशि अब कैसे मिलती है? और यहाँ मामला पूरी तरीके से उजागर होता है। अब ये सलाखों के पीछे जाते हैं हिम्मत पाटीदार, अपनी ही मौत का गजब खेल खेलते हैं हिम्मत पाटीदार।
इस कहानी को दूर तलक पहुंचाइए ताकि लोग जागरूक हों और ऐसी घटना दोबारा ना हो। उम्मीद करता हूँ यह कहानी या सीरीज लोगों को बेहद पसंद आया होगा। जय।